आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। भूटान को शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत तैयार, कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। मुख्यमंत्री ने कहा कि भारतीय संविधान की मूल भावना के अनुसार ही प्रदेश में चलेगा शासन प्रशासन। इंदौर में नेत्र ऑपरेशन मामले में लापरवाही बरतने पर एक अधिकारी निलंबित, दो सीएमएचओ को नोटिस। और अच्छी खबर में आज आप सुनेंगे इंदौर के पास पीर पिपलिया गाँव में युवाओं की पहल पर खास रिपोर्ट। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भूटान और भारत पारंपरिक क्षेत्रों से आगे बढ़ते हुए स्कूल से लेकर अंतरिक्ष तक और डिजिटल भुगतान से लेकर आपदा प्रबंधन तक के नए क्षेत्रों में व्यापक सहयोग करना चाहते हैं। आज थिम्फू के रॉयल यूनिवर्सिटी ऑफ भूटान के विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि एक अरब तीस करोड़ भारतीय भूटान को उसके भावी प्रयासों और खासकर शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए तैयार हैं। उन्होंने इस बात पर प्रसन्नता व्यक्त की कि अपना उपग्रह छोड़ने के लिए भूटान के वैज्ञानिक उपग्रह की रूपरेखा तैयार करने के प्रयोजन से भारत आने वाले हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत और भूटान के इतिहास, संस्कृति और आध्यात्मिक परंपराओं के कारण दोनों देशों के बीच अनूठे और गहरे संबंध हैं और इनके कारण ही भारत और भूटान के संबंधों में इतनी घनिष्ठता है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि पाकिस्तान से जब भी बातचीत होगी तो भारत कश्मीर के उन हिस्सों पर बात करेगा जिन पर पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा है। हरियाणा में आज एक कार्यक्रम के दौरान रक्षा मंत्री ने कहा कि जब तक पाकिस्तान आतंकवादियों को संरक्षण देने और पैदा करने का काम अपनी धरती से समाप्त नहीं करता है, तब तक उससे बातचीत करने का कोई कारण नहीं है। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा है कि आज देश में अगर सभी वर्गों को समान रूप से न्याय मिल रहा है तो उसका श्रेय बाबा साहेब अंबेडकर को जाता है। भोपाल में अनुसूचित जाति जनजाति अधिकारी एवं कर्मचारी संघ अजाक्स के प्रांतीय अधिवेशन को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि भारतीय संविधान की मूल भावना के अनुसार ही प्रदेश में शासन प्रशासन चलेगा। उन्होंने कहा कि आज देश विभिन्नताओं के बावजूद एक झंडे के नीचे खड़ा है तो ये न्याय की ही ताकत है। श्री नाथ ने अजाक्स द्वारा प्रस्तुत मांग पत्र के बारे में कहा कि दिसंबर के बाद प्रदेश की सरकार को काम करने के लिए मात्र पांच महीने का समय मिला है, लेकिन आश्वस्त करना चाहता हूँ कि प्रदेश में न्याय की सरकार है और इस नाते अजाक्स के लोगों के साथ भी न्याय होगा। इस मौके पर प्रदेश के कई मंत्री भी मौजूद थे।
गृहमंत्री बाला बच्चन ने बताया है कि प्रदेश में अवैध मादक पदार्थों की तस्करी के खिलाफ नारकोटिक्स और पुलिस विभाग द्वारा ऑपरेशन प्रहार चलाया जा रहा है। इकतीस अगस्त तक चलने वाले इस अभियान में अपराधियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जा रही है। आज भोपाल में एक संवाददाता सम्मेलन में श्री बच्चन ने बताया कि पिछले छह महीने के भीतर मादक पदार्थों से संबंधित एक हजार आठ सौ से अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। उन्होंने कहा कि मिलावट और ड्रग मुक्त राज्य बनाने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। अवैध हुक्का संचालकों के खिलाफ शीघ्र ही अभियान चलाने को भी कहा है। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N देख सकते हैं। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। अब आप प्रसार भारती के आधिकारिक app news on A I R पर भी समाचार लाइव सुन सकते हैं। समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। इंदौर में मोतियाबिंद ऑपरेशन के दौरान ग्यारह मरीजों की आंखों की रोशनी जाने के मामले में स्वास्थ्य मंत्री तुलसीराम सिलावट ने राष्ट्रीय अंधत्व निवारण समिति के जिला कार्यक्रम अधिकारी को निलंबित कर दिया है और इंदौर तथा धार के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी को कारण बताओ नोटिस दिए जा रहे हैं। आज स्वास्थ्य मंत्री श्री सिलावट ने चोइथराम अस्पताल पहुंचकर इलाज करा रहे पीड़ितों से मुलाकात की और उनसे स्वास्थ्य की जानकारी ली। इसी दौरान शंकर नेत्रालय चेन्नई से आए नेत्र विशेषज्ञ डॉक्टर राजू रमन ने मरीजों का परीक्षण किया। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि प्रारंभिक जांच में राष्ट्रीय अंधत्व निवारण समिति के जिला कार्यक्रम अधिकारी डॉक्टर टीएस होरा को निलंबित करने के निर्देश दिए गए हैं। इस पूरे मामले की गहराई से जांच कराई जा रही है। रिपोर्ट आने पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। अब बात हमारी साप्ताहिक श्रृंखला अच्छी खबर की, जिसमें आप रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है। अच्छी खबर में सुनिए इंदौर के पास पीर पिपलिया गाँव के युवाओं की पहल पर खास रिपोर्ट।
सरहद पर अपनी जान गंवाकर देश की रक्षा करने वाले वीरों के किस्से तो हम अक्सर सुनते हैं, लेकिन शहीद जवानों के प्रति समाज के अपार सम्मान और स्नेह के किस्से कम ही सुनने को मिलते हैं। इंदौर के पास पीर पिपलिया गाँव के युवाओं ने अपने इलाके के एक शहीद परिवार के लिए ऐसी अनुकरणीय पहल की है, जिसकी चारों ओर तारीफ हो रही है। इन युवाओं ने वन चेक वन साइन अभियान के जरिए शहीद मोहनलाल सुनीर की पत्नी को झुग्गी के जीवन से छुटकारा दिलाकर 10 लाख रुपए का मकान रक्षाबंधन पर उपहार में दिया और अपनी हथेलियों पर चलाकर उनका गृह प्रवेश कराया। इस पहल की शुरुआत करने वाले मोहन नारायण गिरे ने बताया कि
सभी वॉलंटियर्स ने ये संकल्प किया था कि उनका एक सुंदर भवन जो पहले एक जर्जर भवन में वो रहा, रहा करते थे उनका परिवार, उसको एक अच्छे भवन में उनको रहने की व्यवस्था की जाए। उनकी एक प्रतिमा का निर्माण हो और उनके नाम से विद्यालय का नाम किया जाए। उनको भवन समर्पित करने का आयोजन था, जिसमें सभी भाइयों ने मिलकर के उनको भवन समर्पित किया।
जवान मोहनलाल सुनेर 24 साल की उम्र में दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में त्रिपुरा में आतंकवाद विरोधी अभियान के दौरान शहीद हो गए थे। उनके बेटे विनोद सुनेर ने गाँव के युवाओं की इस पहल पर आभार जताते हुए कहा कि
मैं सभी युवा साथियों का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने एक शहीद परिवार की तहे दिल से मदद करने की कृपा करी।
अगर इन युवाओं की सोच का सकारात्मक असर समाज पर पड़े तो वाकई देश के हालात बदल जाएँगे। अच्छी खबर के लिए भोपाल से मैं दीपा सिंह।
गुना जिले के म्याना थाना अंतर्गत नेशनल हाईवे पर आज एक कार दुर्घटना में दो लोगों की मौत हो गई और चार अन्य घायल हो गए। सभी घायलों को इलाज के लिए जिला चिकित्सालय भेजा गया है। बताया गया है कि मुंबई के निवासी कार में सवार छह लोग ग्वालियर से मुंबई जा रहे थे। अब बात मौसम की। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में बारिश का दौर जारी है। इंदौर, उज्जैन और चंबल संभागों के कुछ जिलों में तेज बारिश हुई है। इसके चलते श्योपुर, मुरैना और भिंड के लगभग सत्ताईस गाँव प्रभावित हैं। स्थिति को देखते हुए आज भिंड के जिला कलेक्टर ने ग्राम मुकुटपुरा का जायजा लिया। उन्होंने बचाव टीम को इलाके में सतर्कता बरतने के निर्देश दिए हैं। हमारे मुरैना संवाददाता ने बताया है कि चंबल का जलस्तर खतरे के निशान से नीचे आ गया है। जिले के तटीय गाँव से भी पानी तेज गति से उतर रहा है। जिला और पुलिस प्रशासन डूब वाले गाँव पर लगातार नजर रखे हुए हैं। वहीं बड़ोना गाँव में बुखार, खांसी और जुकाम से सौ से अधिक लोग प्रभावित हैं। इनके इलाज के लिए सुमावली और जौरा से चिकित्सा दल भेजा गया है। वहीं बड़वानी, धार और दतिया जिले में स्थिति नियंत्रण में है। जिला प्रशासन ने तटीय इलाकों में हाई अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटों में रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली सहित प्रदेश के 16 जिलों के कुछ हिस्सों में वर्षा या गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आजाद हिंद फौज के प्रणेता नेताजी सुभाष चंद्र बोस की पुण्यतिथि पर आज प्रदेश में भी श्रद्धांजलि सभा कर उन्हें याद किया गया। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की स्मृति में राज्य सरकार इस साल प्रदेश में युवा संकल्प वर्ष मनाएगी। बीस अगस्त को उनकी जयंती पर सद्भावना दिवस मनाया जाएगा। पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा की जयंती कल भोपाल में जिला कांग्रेस कमेटी द्वारा मनाई जाएगी। मंडला में स्कूल वाहन और एक बस की टक्कर से बस नाले में जा गिरी, जिससे दो दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए। सभी घायलों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है। और भोपाल के शाहजहानाबाद में बारिश के चलते आज ऐतिहासिक गेट का एक हिस्सा गिर गया, जिससे आसपास की दुकानों को नुकसान पहुँचा। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर।
भूटान को शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत तैयार, कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। मुख्यमंत्री ने कहा कि भारतीय संविधान की मूल भावना के अनुसार ही प्रदेश में चलेगा शासन प्रशासन। इंदौर में नेत्र ऑपरेशन मामले में लापरवाही बरतने पर एक अधिकारी निलंबित, दो सीएमएचओ को नोटिस। और अच्छी खबर में आज आपने सुनी इंदौर के पास पीर पिपलिया गाँव के युवाओं की पहल पर खास रिपोर्ट। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए कल सुबह सात बजकर पांच मिनट पर। नमस्कार।